ज्यादा दिन नहीं बीते, हाल ही में Atishi Marlena ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर BJP पर यह आरोप लगाया था कि BJP ने हर विधानसभा सीट से आम आदमी पार्टी के बीस बीस हजार समर्थकों का नाम Voter list से कटवाने को कहा। आतिशी ने यह आरोप पूरी नौटंकी के साथ लगाया। तब लोगों को लगा कि यह आम आदमी पार्टी का एक पॉलिटिकल स्टंट है, लेकिन अब पता चला कि इसके पीछे आम आदमी पार्टी की गहरी चाल छिपी है। असल में आम आदमी पार्टी दिल्ली में घुस आए अवैध बांग्लादेशियों और रोहिंग्याओं के नाम गुपचुप तरीके से Voter list में बड़े पैमाने पर शामिल करवा रही है। इसके पहले दिल्ली के एलजी ने दिल्ली पुलिस को जब आदेश दिया था कि वे इस बात को सुनिश्चित करें कि किसी अवैध घुसपैठिए का नाम मतदाता सूची में ना आ पाए, तब आम आदमी पार्टी ने एलजी के इस आदेश का आश्चर्यजनक रूप से समर्थन किया था। लेकिन एलजी के आदेश से Atishi Marlena के आरोपों को अगर जोड़कर देखा जाए तो इसके पीछे Kejriwal के बड़े खेल का खुलासा होता है। दिल्ली विधानसभा का शीतकालीन सत्र शुरू होने के कुछ ही मिनट बाद BJP विधायकों ने दिल्ली विधानसभा से वॉकआउट कर दिया। अध्यक्ष रामनिवास गोयल द्वारा नियम 280 के तहत उठाए जाने वाले मुद्दों को सूचीबद्ध सदस्यों द्वारा पढ़ा हुआ समझा जाने की घोषणा के बाद विपक्ष के नेता Vijendra Gupta के नेतृत्व में भाजपा विधायक सदन के बाहर चले गए। दिल्ली विधानसभा एलओपी Vijendra Gupta ने कहा कि आम आदमी पार्टी आप दिल्ली में रोहिंग्या और बांग्लादेशी घुसपैठियों के फर्जी वोट बनवा रही है और उन्हें शरण दे रही है। दिल्ली में अपराध का बड़ा कारण रोहिंग्या और बांग्लादेशी घुसपैठिए हैं। आम आदमी पार्टी इस मुद्दे का राजनीतिकरण कर रही है। Vijendra Gupta ने कहा कि वे महिला सुरक्षा की बात करते हैं, लेकिन अपराधी को शरण देने वाले सीएम के इशारे पर सांसद स्वाति मालीवाल की पिटाई की गई। निर्भया के लिए बजट इतना ज्यादा रखा और महिला सुरक्षा पर एक पैसा भी खर्च नहीं किया। उन्होंने कहा कि प्रदूषण ज्यादा होने से आपातकाल लग गया है, फिर भी आम आदमी पार्टी इस पर बात नहीं करेगी। हम ये सारे मुद्दे उठाएंगे। उन्होंने कहा कि हमारी मांग है कि दिल्ली में एनआरसी लागू कर सभी रोहिंग्या और बांग्लादेशी घुसपैठियों की पहचान कर उन्हें बाहर निकाला जाए। हम शीश महल पर चर्चा करना चाहते हैं। हम चर्चा करना चाहते हैं कि दिल्ली सरकार सिर्फ एक महीने के लिए दस हजार करोड़ रुपए कैसे मांग रही है। भाजपा नेता ने कहा कि इसका मतलब है कि वे पूरी तरह से दिवालिया हो चुके हैं। हम संसद में सीएजी की रिपोर्ट चाहते हैं। हमने हाईकोर्ट में चीफ जस्टिस से जल्द सुनवाई की अपील की थी, क्योंकि ये आखिरी सत्र है और अब रिपोर्ट जारी करना जरूरी है। Bureau report, news of India.